नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Brain Bucks India के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, हमने NonverbalReasoning स्टार्ट कर दी है और इस वाले जो पोर्शन में है पिक्टोरियल रिलेटेड बेस्ड आपके सारे सवाल होने वाले हैं। चित्रों से संबंधित सवाल आते हैं, फिगर, Figure Series के सवाल आते हैं, ठीक है। आपसे पूछता है फिगर एनालॉगी के सवाल पूछता है, फिगर क्लासिफिकेशन से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं आपके पेपर कटिंग, पेपर फोल्डिंग पे या फिर मिरर इमेज, वाटर इमेज पे बहुत सारे पिक्टोरियल रिलेटेड क्वेश्चनों को हम देखने वाले हैं। पर आपको हम बता दें, आपके जो पेपर में, आपके पेपर में नॉन वर्बल वाला पार्ट थोड़ा सा एक्स्ट्रा होता है, उसके तीन से चार क्वेश्चन आप लोगों के बन जाते हैं। तो दोस्त उनको सही करना हमें और हमें हमारा सिलेक्शन लेना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो सबसे पहला चैप्टर है आप लोगों का, उसका नाम है, उसका नाम है Figure Series। Figure Series जो श्रृंखला है, चित्रों की श्रृंखला है, वो वाला चैप्टर हम डिस्कस कर रहे हैं, वो वाला चैप्टर हम डिस्कस कर रहे हैं। तो बात कर लेते हैं पहला क्वेश्चन की। जो पहला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे है, ठीक है, आप लोगों की स्क्रीन पे, यहाँ पे आप समझने वाली बात क्या है कि जो श्रृंखला है उसे एक पैटर्न के अनुसार आगे आगे हमें फॉलो करना है, आगे आगे वन बाय वन हमें फॉलो करना है कि सीरीज का अगला पद क्या होगा। अगला पद जैसा वर्बल में होता है, पिछले चैप्टरों में हमने पढ़ा, वैसे ही नॉन वर्बल में होता है, पिक्टोरियल में होता है, आगे वाला चित्र आपसे पूछता है बस। देखो सबसे पहला एग्जाम्पल आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे हमने जब नोट करा, यहाँ पे हमने नोट करा, ये एक चित्र दे रखा है, पहला चित्र है ये वाला, ठीक है। दूसरे पे जब हम आए, जब दूसरे पे हम आए तो वहां पे हमने क्या देखा, ऊपर से एक गायब हो गया भैया, एक गायब हो गया ऊपर से, ठीक है, ऊपर से एक चित्र गायब हो गया। अब थर्ड में जैसे ही हम थर्ड में आते हैं तो वहां पे एक क्रॉस में, ठीक है, एक क्रॉस में लाइन कट जाती है, ठीक है। पहले त्रिभुज गायब हुआ, उसके बाद में दो वर्ग रह गए, ठीक है, दो वर्ग रह गए। फिर एक वर्ग का आधा पार्ट काट दिया, मतलब त्रिभुज बना दिया। अब आगे फिर से त्रिभुज खत्म कर दिया, तो अब वर्ग को त्रिभुज की शेप में आधा डिवाइड कर देंगे, आधा डिवाइड कर देंगे, तो जिस भी ऑप्शन में वो होगा वही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। समझ पा रहे हैं? दोबारा देखो दोस्त, दोबारा समझो। जहां पे पहली आकृति में एक त्रिभुज है और दो छोटे-छोटे वर्ग है। देखो ये एक वर्ग है, ये एक वर्ग है, दोनों को मिला रखा है और एक छोटा त्रिभुज। सबसे पहले त्रिभुज खत्म कर दिया तो हमारे पास दो वर्ग रह गए छोटे, ठीक है, कंबाइंड में, ठीक है, कंबाइंड में दो वर्ग रह गए। अब फिर से इसमें से आधा पार्ट का, काट दिया तो एक त्रिभुज और एक वर्ग रह गया, ठीक है। फिर ये वाला आ गया, थर्ड आकृति आ गई। अब इसमें से फिर से एक त्रिभुज को ही खत्म कर दिया तो हमारे पास एक बॉक्स रह गया सिंपल। अब बॉक्स को आधा डिवाइड करना है, ठीक है, और उसको खत्म कर देना। तो एक ही ऑप्शन में आ रहा है, वही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। बताओ आसान है, समझ में आया पहला क्वेश्चन? समझ में आया तो लाइक प्रेस कीजिए और आगे बढ़ते हैं हम सेकंड सवाल पे। सेकंड सवाल आप लोगों की स्क्रीन पे, सेकंड सवाल आप लोगों की स्क्रीन पे अवेलेबल है। देखो यहां पे क्या है, हमें एक सर्कल दिया हुआ है और उसमें से कुछ पार्ट, उसमें से वन फोर्थ पार्ट डार्क करके दिया हुआ है। अब चेक करते हैं कि किस पैटर्न के अनुसार आगे बढ़ना है, उसको मूव करना है, रोटेट करना है। देखो इसमें सिर्फ रोटेट हो रहा है और किस पैटर्न को फॉलो कर रहा है वो देखेंगे। देखो सबसे पहले यहाँ पे ये ऊपर था, पहली वाली शेप में ऊपर था, तो इसका जस्ट, इसका जस्ट रिवर्स में चला गया, रिवर्स में चला गया। भाई इसकी जो वाटर इमेज की शेप हो गई, वाटर इमेज की शेप हो गई यहाँ पे, वाटर इमेज की शेप हो गई। और देखो यहाँ था तो ये जस्ट नीचे आ गया, नीचे आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे आ गया ये वाला, ठीक है। अब इसको आगे वाले को चेक करें तो ये वाला तो इसने छोड़ दिया और यहाँ पे चला गया। मतलब पहले तो लगातार आगे वाले नंबर पे चला, उसके बाद में एक ड्रॉप करा फिर आगे निकल गया। तो मतलब पहले एक पे था, उसके बाद एक ड्रॉप करा, तो अब की बार दो ड्रॉप करेगा। दो कौन कौन से, यहां से एक तो ये वाला ड्रॉप कर देगा, एक ये वाला ड्रॉप कर देगा, तो बताओ यहां पे आ जाएगा, यहां पे आ जाएगा। कौन से ऑप्शन में यहां पे है, डी ऑप्शन में यहां पे है, तो वही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। समझ पाए आप? दोबारा समझो इसको। पहले क्या था सर, जो यहाँ पे पहली वाली आकृति में हमने देखा और इसको जब यहाँ पे ये सीरीज है, ये श्रृंखला है, श्रृंखला के पैटर्न में हमें फॉलो करना है, तो ये तुरंत नीचे आ गया, मतलब इसने कोई भी नहीं छोड़ा, कुछ भी एक भी ब्लैंक नहीं छोड़ा और डायरेक्ट इसके पास में आ गया। अब जब यहाँ पे दूसरी में यहाँ पे मिल गया हमें, अब यहाँ पे देखो दोस्त, यहाँ पे यहाँ आना था कायदे से, पर यहाँ पे इसने एक छोड़ दिया, एक छोड़ दिया और आगे यहाँ पे आ गया, इस वाले में यहाँ से यहाँ तक, इस वाले में आ गया, एक छोड़ दिया। तो मतलब सीरीज में क्या हुआ, पहले कुछ नहीं छोड़ा, फिर एक छोड़ा, तो अब की बार दो छोड़ेगा। भाई श्रृंखला यही तो कहती है निश्चित पैटर्न के अनुसार आगे बढ़ना। तो अब की बार जब दो छोड़े तो एक तो ये वाला छोड़ दो और एक तुरंत आगे वाला छोड़ दो, तो ये वाला बन जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक सर्कल होगा और उसमें ये वाला बनेगा हमारा, ये वाला।
तो ये वाला किसमें दिख रहा है आपको? भैया ये वाला तो डी ऑप्शन में दिख रहा है, तो वही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। बताओ बच्चे समझ में आया? बहुत आसान है, आपको बस चीजें रिलेट करनी है और हमारे साथ, हमारे साथ आपको बढ़ना है, ठीक है। Brain Bucks की टीम के साथ आपको बढ़ना है, आपको सफलता अवश्य मिलेगी। इसकी, इस चीज़ की हम आपको श्योरिटी देते हैं, क्योंकि हम सब जी जान से जुटे हुए हैं आपको डिफेंस क्रैक करने के लिए। आगे बढ़े, इसके बाद में अगर हम बात करें नेक्स्ट सवाल की, तो नेक्स्ट सवाल आप लोगों की स्क्रीन पे ये रहा, ठीक। तो जल्दी से इस सवाल को हम डील करने वाले हैं, इस सवाल को हम डील करने वाले हैं दोस्त। तो ये सवाल आपके सामने है। देखो, सबसे पहली आकृति को दूसरी में चेक करना, फिर तीसरी में चेक करना, फिर चौथी में चेक करना। हमें चेक करना है सर कि किस पैटर्न के अकॉर्डिंग बढ़ रही है यहाँ पे। तो देखो, सबसे पहले दो रो थी, दो लाइन थी, जब यहाँ से यहाँ गए तो एक लाइन ये वाली एक्स्ट्रा बढ़ गई, एक्स्ट्रा बढ़ गई, तो त्रिभुज बन गया, ठीक है। अब एक लाइन एक्स्ट्रा बनी तो बताओ चतुर्भुज बन गया। पहले तीन लाइन थी, एक दो और तीन। देखो सबसे पहले शुरू में दो लाइन थी, शुरू में हमारे पास दो लाइन थी, कितनी? दो, ठीक है। तो दो लाइन से तो कोई आकृति भी नहीं बनती, कोई आकृति भी नहीं बनती। जैसे ही एक लाइन ऐड हुई तो अब कितनी हो गई? तीन लाइन, और तीन लाइनों से घिरी हुई बंद आकृति त्रिभुज कहलाती है, ठीक है। इसके बाद में आगे हम चेक करें चार लाइन, तो चार लाइन से क्या बन गया? चतुर्भुज। अब की बार कितनी? पांच लाइनें होगी, तो पांच लाइन से क्या बनता है? पंचभुज बनता है दोस्त, पंचभुज। चेक करो पांच भुजाएं किसमें? डी ऑप्शन में देखो एक दो तीन चार पांच छह, तो ये तो होगा नहीं। यहाँ पे चार ही है तो ये भी नहीं होगा। पहले वाला सर्कल है तो ये तो वैसे ही नहीं होगा। तो पंचभुज हमें बी ऑप्शन में मिल रहा है दोस्त, बी ऑप्शन में। तो बताओ समझ में आया? सही है, क्लियर है। आगे चले, आगे बढ़ते हैं हम अगले सवाल की ओर। तो अगला सवाल क्या कुछ खास होने वाला आप लोगों के लिए। तो अगला सवाल आप लोगों की स्क्रीन पे ये रहा, ये रहा बेहतरीन सवाल, ये रहा बेहतरीन सवाल। तो इसे जल्दी से करते हैं दोस्त, इसे सॉल्व करते हैं हम, इसे सॉल्व। देखो यहाँ पे एक रो दे रखी है, पहली आकृति को जब हमने देखा एक रो दे रखी है, एक तीर का निशान दे रखा है, ठीक है। तो ये क्या करा, ये जो तीर का निशान है यहाँ पे जब चले तो 90 डिग्री मूव कर रहा है, 90 डिग्री। भाई कोई चीज यहाँ पे होती है 90 डिग्री का एंगल ऐसा होता है, कैसा होता है? ऐसा होता है 90 डिग्री का एंगल। जो यहाँ था वो यहाँ चला गया, जो यहाँ था वो यहाँ चला गया 90 डिग्री, और इसमें, इसमें दो तीर और ऐड हो गए। देखो एक तो ये वाला ऐड हो गया, एक ये वाला ऐड हो गया। जैसे ही 90 डिग्री मूव करा दो तीर ऐड हो गए, ठीक है। ऑपोजिट साइड में, कहाँ पे? ऑपोजिट साइड में, दोनों तरफ। भाई एक तीर ये था 90 डिग्री मूव करेगा तो एक तो बनाए रहेगा, और दो तीर और रिवर्स ऑर्डर में ऐड हो गए। अब फिर से फिर से फिर से आगे चलें तो यहाँ पे 90 डिग्री नहीं, अब की बार 180 डिग्री मूव कर रहा है, 180 डिग्री मूव कर रहा है। देखो यहाँ से यहाँ चला, ठीक है, अच्छा 90 डिग्री ही मूव करा, सब में 90 डिग्री मूव करा, चलो सब में 90 डिग्री। देखो पहले यहाँ से 90 डिग्री ऐसा मूव करा, अब की बार 90 डिग्री ऐसे मूव करेगा तो बिल्कुल ऐसे मूव कर रहा है, ठीक है, 90 डिग्री मूव कर, हर एक हर एक आकृति में 90 डिग्री मूव कर रहा और दो तीर रिवर्स में ऐड हो रहे हैं। देखो यहाँ से यहाँ चले तो हमें दो तीर और मिल गए, ठीक है, ऑपोजिट साइड में। अब यहाँ से यहाँ गए हम तो हमारे पास ऑलरेडी कितने थे, तीन तीर थे, तीन तीर थे ये वाले, ठीक है। यहाँ चेक करा तो दो और बढ़ गए, दो और बढ़ गए, कितने हो गए, देखो तीर काउंट करो, एक तीन पाँच, तो अब की बार कितने होने, सात होने चाहिए, सात होने चाहिए। चेक करो, देखो इस वाले ऑप्शन में पाँच है, होगा नहीं, इस वाले ऑप्शन में पाँच है, होगा नहीं। अब इनमें चेक, इसमें छः है तो होगा नहीं, तो बताओ सात तीर किसमें है, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। ऐसे भी आप सिंपल कर सकते हो, पर जब ये 90 डिग्री मूव करेगा तो इसमें कितने ऐड हो जाएँगे, देखो पाँच तो ऑलरेडी थे, एक एक दो, इधर कितने, तीन, ठीक है। ये 90 जाएगा तो इधर जाएगा, ठीक है। तो अब की बार दो ऐसे ऐड हो जाएँगे रिवर्स में। तो option number B is the correct answer of this question. समझ पाए आप, सिंपल था, पहले एक तीर था, फिर तीन तीर हुए, फिर पाँच हुए, तो अब की बार कितने हो गए, सात हो गए सर, सात हो गए, ठीक है। तो बहुत आसान पैटर्न था, ऑप्शन को डील करके हमने सॉल्व करा, ठीक है। इसके साथ साथ हमने लॉजिक को पकड़ा कि 90 डिग्री मूव कर रहा है और दो तीर ऐड हो रहे हैं रिवर्स में, फिर से 90 डिग्री मूव होगा, दो तीर ऐड होंगे ऑपोजिट साइड में, तो अब की बार भी 90 डिग्री मूव होगा और दो तीर ऐड होंगे ऑपोजिट साइड। क्लियर है दोस्त, आगे चले, सिंपल था। अगला सवाल आप लोगों की स्क्रीन पे ये रहा, ठीक है। जल्दी से जल्दी से इस सवाल को करो आप, इस सवाल को, ठीक है। तो यहाँ पे सवाल को जब हम समझे, देखो यहाँ पे बीच में ये दो लाइन है, जैसे ही इस आकृति से यहाँ गए तो इनमें मिल गया, इनमें मिल गया। इसके बाद में चेक करा तो ये पूरा आगे चला गया इस वाली आकृति में, ठीक है, अगले बिंदुओं पे, तो ये दोनों साइड से अगले बिंदुओं पे मूव कर रहा है, ठीक है। अब इसमें चेक करा तो ये इस वाले बिंदुओं पे मूव करेगा, ठीक है, तो मूव कर रहा है। अब जब शुरू वाली आकृति को हम देखो तो यहाँ पे बीच में भी जाएगा ये दोनों के, अब की बार ये दोनों के बीच में आएगा, बीच में, क्योंकि स्टार्टिंग में जब हमने देखा तो ये बीच में भी जा रहा था, स्टार्टिंग में ये दोनों बिंदुओं के बीच में था। देखो पहली आकृति में ये पहले वाले दो बिंदुओं के बीच में होगा, तो अंतिम आकृति में यहाँ पे भी बीच में आएगा, बीच में आएगा। कहीं आप ए ऑप्शन टिक कर दो जल्दीबाजी में, नहीं दोस्त, गलत हो जाएगा, ए ऑप्शन गलत हो जाएगा, बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि स्टार्टिंग, स्टार्टिंग आकृति मायने रखती है दोस्त, क्योंकि बिंदुओं के बीच में जाना है और फिर जाके, ठीक है, फिर इससे आगे पूछता तब होता ये वाला सही, तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, बी ऑप्शन। समझ पाए आप, आसान था, मुश्किल नहीं था। आगे चले अगले सवाल पे, दोबारा देखो, दोबारा समझो, इसमें क्या था, जो शुरू वाले दो बिंदु एक्स्ट्रा पड़े हैं इनके बीच में है, इनके बीच में। अब अंत में भी देखो, अंत में भी कहाँ है, बीच में, यहाँ पे भी आना है। इसका मतलब देखो यहाँ था, आगे वाले में चले तो दोनों बिंदुओं को मिला दिया, दोनों बिंदुओं को मिला दिया, फिर आगे चले तो फिर आगे बढ़ गया, इससे आगे बढ़ गया, सीधा हो गया, फिर इन बिंदुओं पे आ गया, तो अब की बार मिड में आएगा, मिड में, मिड में आएगा, क्योंकि स्टार्टिंग में मिड से स्टार्ट हो रहा था। तो option number B is the correct answer of this question. Next question is, ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, ये रहा अगला क्वेश्चन, जल्दी से इसको सॉल्व करो। इस सवाल को डील करते हैं दोस्त, इस सवाल को देखो, यहाँ पे एक मल्टीप्लाई का निशान है और एक माइनस का निशान है। अब इसमें जब पहली आकृति से हम दूसरी आकृति की ओर मूव करें तो क्या माइनस ने अपनी, अपना स्थान चेंज करा? नहीं करा, माइनस ने अपना स्थान चेंज नहीं करा, जबकि मल्टीप्लाई हाफ बढ़ गया, आधा बढ़ गया, ठीक है। यहां ऊपर था तो बीच में आ गया, ऊपर था तो बीच में आ गया, ठीक है, यहाँ पे बीच में आ गया इस वाली आकृति में। अब जब आगे वाली आकृति में हमने चेक करा, चेक करा तो क्या मल्टीप्लाई अपनी, अपना स्थान चेंज कर रहा है? नहीं कर रहा। कौन चेंज करा आपकी बार? माइनस। कितना? आधा, आधा आगे आ गया, ठीक है, आधी आधी जगह कवर करके, ठीक है, पूरी लाइन क्रॉस करके नहीं, आधा आधा बढ़ रहा है, ठीक है, हाफ बढ़ रहा है। अब देखो पहले इंटू चेंज करा जगह, अब की बार कौन करा? माइनस करा, तो अब कौन करेगा? मल्टीप्लाई करेगा, माइनस अपनी, देखो दोनों एक एक बार बढ़ रहे हैं, एक एक बार बढ़ रहे हैं। एक कह रहा भाई तू बढ़ पहले, मैं अभी रुक जाता हूं, फिर वो बढ़ गया, फिर वो बोलता है भाई अब तू रुक और मैं बढ़ रहा हूं। ये वाला सीन चल रहा है, ये वाला सिस्टम चल रहा है। तो यहां पे अब की बार मल्टीप्लाई आएगा, कितना आएगा? आधा आएगा, तो कहां आ जाएगा? इसके ऊपर आ जाएगा। बताओ इसके ऊपर रहेगा मिड में ही, देखो यहां से यहां बढ़ा तो अब की बार इतना ही बढ़ेगा। तो ऑप्शन कौन सा है? A option. अच्छा डी क्यों नहीं है? क्योंकि डी में आधा यहां होना था, ये साइड में आ गया, ये साइड में आ गया, तो ये गलत हो जाएगा। ठीक है दोस्त, समझ पाए, समझ पाए। अगले क्वेश्चन पे हम मूव करते हैं, अगले क्वेश्चन पे हम मूव करते हैं और अगला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे ये रहा।
ये रहा, ये बहुत अच्छा सवाल है, बहुत अच्छा सवाल है। इसमें तीन चीजें हैं, देखो तीन चीजें, एक सर्कल है, एक मल्टीप्लाई है, एक स्वास्तिक का साइन है, ठीक है। सबसे पहले हम सर्कल को देखें, पहली आकृति से दूसरी आकृति में देखें पैटर्न क्या चलता है। तो जहां यहाँ पे देखो सर्कल तो आ गया क्या, एंटी क्लॉकवाइज नीचे आ गया, और मल्टीप्लाई चला गया ऊपर, मल्टीप्लाई चला गया ऊपर, ठीक है। और स्वास्तिक ने देखो एक जगह छोड़ी और दूसरी पे आ गया, एक जगह छोड़ी दूसरी पे आ गया, ठीक है। वन बाई वन चेक करें हम, पहले सर्कल को उठा लेते हैं, सर्कल कितना कितना बढ़ा है। देखो पहले सर्कल नीचे आया, उसके बाद में यहाँ पे आ गया, उसके बाद में यहाँ पे आ गया ये वाला, तो अब की बार कहाँ आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा। तो कौन से ऑप्शन में यहाँ पे, ए ऑप्शन में ही यहाँ पे, ठीक है। तो वैसे तो ए ही हो जाएगा, एक साइन को पकड़ने से सॉल्व हो रहा है, पर हम चेक करते हैं दूसरे वाले साइन से। मल्टीप्लाई पहले यहाँ था, फिर ऊपर चला गया दूसरे वाले में, उसके बाद में तीसरे वाले में यहाँ आ गया, ठीक है। फिर चौथे वाले में यहाँ का मतलब ये पूरा नीचे ही है, मतलब एक एक बढ़ रहा है। देखो पहले इस वाली लाइन के करीब था, फिर इस वाली लाइन के करीब हुआ, फिर इस वाली लाइन के करीब हुआ, फिर इसके करीब, तो अब की बार नीचे वाली लाइन के करीब होगा। तो यहाँ पे बिल्कुल नीचे वाली लाइन के करीब आ रहा है ऑप्शन, ठीक है। अब स्वास्तिक को देखते हैं, स्वास्तिक कितना मूव करा, स्वास्तिक कितना मूव करा। देखो स्वास्तिक ने एक लाइन का गैप दिया और फिर यहां आ गया दो नंबर पे, ठीक है। फिर यहां से जब हमने देखा एक दो तीन, तीन नंबर पे आ गया। देखो पहले एक का गैप दिया इसमें, इसमें दो का गैप मिला, और अब चेक करो एक दो तीन, अब तीन का गैप, तो अब की बार कितने का गैप स्वास्तिक, चार का गैप। चार का गैप कहां कहां होगा, एक दो तीन और चार, तो अपनी जगह ही आ जाएगा भैया, वापस अपनी जगह ही स्वास्तिक आ जाएगा। तो समझ पाए आप कि सर्कल और जो मल्टीप्लाई का साइन है वो रिवर्स ऑर्डर में बढ़ रहा है, ठीक है। एक वामावर्त चल रहा है, एक क्लॉकवाइज मूव कर रहा है, एक घड़ी की सुई की दिशा में मूव कर रहा है, ठीक है। और स्वास्तिक एक छोड़ता है, फिर दो छोड़ता है, फिर तीन छोड़ता है, फिर चार छोड़ता है, ठीक है। समझ पाए, समझ पाए। Option number A is the correct answer of this question. आसान था, बहुत प्यार से समझा रहे हैं हम आपको, बहुत ज्यादा वाला प्यार से, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं इस सवाल पे। तो इस सवाल को आप करो फटाफट से। देखो बहुत आसान सवाल है। देखो यहाँ पे बिंदु है एक, वही मूव कर रहा है, बिंदु चारों तरफ मूव कर रहा है, किस पैटर्न से आगे बढ़ रहा है सिर्फ वो ही पहचानना है। देखो पहली से जब दूसरी आकृति में गए तो एक स्थान ब्रेक करा और यहाँ पे आ गया, ठीक है। फिर यहाँ से यहाँ चले तो देखो यहाँ से एक ब्रेक, दो ब्रेक और तीन। पहले एक स्थान ब्रेक करा, फिर दो ब्रेक करा। अब की बार चेक करते हैं, वन टू थ्री और फोर पे आ गया तो थ्री ब्रेक करा। अब की बार कितना ब्रेक करना है, फोर स्थान ब्रेक करना है। तो देखो एक दो तीन चार, तो यहाँ आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा। बताओ किस ऑप्शन में यहाँ पे है, डी ऑप्शन में दिख रहा है, तो D option is the correct answer of this question. यहाँ पे बिंदु एक प्लेस छोड़ के फिर आगे बढ़ा, फिर नेक्स्ट में दो प्लेस छोड़े, फिर तीन प्लेस छोड़े, फिर चार प्लेस छोड़े। बताओ सिंपल था। आगे चले, अगले क्वेश्चन पे हम मूव करते हैं और आज की क्लास का आपका अंतिम सवाल है ये वाला क्वेश्चन। फटाफट से इसको सॉल्व करो, बहुत आसान है, बहुत बच्चे वाला, बहुत हलवा क्वेश्चन है ये वाला आपका हलवा क्वेश्चन। तो यहाँ पे जब हमने चेक करा तो देखो तीर का साइन है, तीर का साइन 90 डिग्री मूव कर रहा है। पहले से दूसरे में चले तो 90 degree clockwise, anti clockwise, anti clockwise. तीर का निशान ऊपर था, 90 डिग्री मूव करा तो इस ऑर्डर में हो गया, इस ऑर्डर में। अब की बार फिर से 90 डिग्री मूव करा तो इस ऑर्डर में हो गया। अगर आगे मूव करेगा तो इस ऑर्डर में हो जाएगा, इस ऑर्डर में। बताओ इस ऑर्डर में कहाँ पे, option number B is the correct answer of this question. तो आज के सेशन में बस इतना ही। आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए आपको सेशन कैसा लगा, ठीक है। लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें चैनल को और सबको बता दें डिफेंस में जाना है तो Brain Bucks के साथ आना है हमें, ठीक है दोस्त। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।